इसमें अधराप प्यास मिला के हियरफल लोशन बनाऊंगी हाई गाईज मेरा एलोबरा का पोधा इतने बड़ी हो रही है अभी मैंने इतने सारे काट काटके निकाला है चापु से यह निच्छे निच्छे से काटा है और आ जाएगी मैं अब इसमें अधराप प्यास मिला के हियरफल लोशन बनाऊंगी मैंने एलोबरा को अच्छे से धो दिया है पानी में अब इसका छिलका उतार के इसकी अंदर की गुदा निकालूंगी और प्यास और अधराप को भी धो दिया है प्यास का छिलका निकाल दिया है इसको छोटी छोटी पीस में काटके मिक्सी में पीसूंगी और इसका जूस निचोड के निकालूंगी एलेवेर आपक में इस तरीका से काटके छिलका निकालूंगी आरम से छिलका निकल जाती है और चमज से इसकी अंदर का पुदा निकालूंगी इस तरीका से निकल जाती है यह आप देख सकती हो इस तरीका से निकल जाती है इसकी एलेवेर आपक में हलकी काटा काटा भी होती है इस तरीका से निकल जाती है यह आप देख लेजी एक में बर्तन में निकाल रही हूँ यह जितनी भी एलो बेर्या है सबकी में इस तरीका से निकालूंगी द्यान से छीलना चाहिए यह काटा काटा हो जाती है यह लगती भी यह चूपती भी बहुत जोड़ती है काटा इस तरीका से काटा को निकालना होगा साइट शाइट से इस तरीका से बहुत तीही काटा होती है बहुत जोड़ती है इस तरीका से निकाल लिया है मैंने यह तो मैं आप फेक दूंगी क्योंकि इसका सब का अंदर का मैंने अच्छे से निकाल दिया है अब इसको मैं मिक्सी में पीशूंगी अब प्यास को भी छोटी-छोटी पीश में काटूंगी और अधरक की छिरीका उतारूंगी मिक्सी में पीशूंगी और इसका निचोड के जूस निकालूंगी और एलो बेरा को भी अच्छे से मिक्सी में पीशूंगी एलो बेरा को अलग पीशूंगी और अधरक प्यास को एक साते पीशूंगी अधरक को काट दिया छोटी-छोटी पीश में अब इसको मैं मिक्सी में पीशूंगी इसमें पानी एट नहीं करना है प्योर अधरक का जूस होना चाहिए प्यास को भी पीशूंगी प्यास में भी कोई पानी एट नहीं करनी है इसका प्योर जूस होना चाहिए हो गई है प्यास भी अब मैं इसको भी बाउल में निकालूंगी अब मैं जो मैंने एलो बेरा का गुदा निकाला था यह भी इसी में डालके इसको भी मिक्सी में पीशूंगी एलो बेरा को भी मैंने मिक्सी में पीश लीया है अच्छे से पीशा है इस जहां का रही है बिलकुल से आफ और कीतारा हो गई है अबました हुसको भी बाउल में निकालूंगी मैंने अधराख प्याज को अच्छ से मिक्सी में पीश लिया है, येलो बरा को भी में पीश लिया है, और छन्नी में छान लिया है, थोड़ी सी मोटा मोटा सा अलग हो गई है, अपमें अधराख और प्याज का भी इसी तरीका से जूश निकाल लूँँ, मैंने एक बॉन्स लिया है और यह चंणी सी नेट की कपड़ा लिया है इसके उपर रखोंगी और मैं यह पीस्योई प्यास को इस तरिका से लाल दिया है अब मैं इसको निचोड़के इसका प्योर जूस निकाल गूंगी यह आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से निकला है इसका जूस वाउ प्योर जूसे पानी एक बुन भी नहीं मिलाया मैंने जूस निकाला है और यह इसी में डाल दूंगी जो एलो बेरा का जूस मैंने निकाला था इसी में यह एट करूंगी और इसको इसी बॉल्च भी निकालोंगी अब देख लिजी और इसी कपड़े के उपर में अधारग जो पीसी होई थी अब भी डालोंगी और उसको भी में निकालोंगी अच्छे निचोड़ के इसके जूस निकालोंगी यह कितने अच्छे से निकला इसके जूस और इभी इसकी बॉल में रख दूंगी और अधरग के जूस भी इसमें मिक्स कर दूंगी इसका एलो बेरा अधरग की जूस और प्यास कीूस इसको इच्छे से निक्स कर दूंगी अधरग और प्यास की जूस भी मैंने एट कर दिया है एलो बेरा जूस में अब मैं लास्ट में यह एट करूंगी पड़िपता यह पड़ी पड़ता फ्रेस है यह बहुत अच्छा काम करता है यह फॉल के लिए बिल्कुल रूप जाते हैं इसको भी पीशूंगी थोड़ी सी यह जो बनाया चेल और यह करूंगी और इसे भी मिक्सी में अच्छे से पीशूंगी कड़ी पता को भी कड़ी पता को भी मैंने मिक्सी में पीश लिया है इसको भी मैं अब चन्ने में डाल के चन्नूंगी इस तरीका से कड़ी पत्ता का भी जूस निकाल लिया है मैंने पूर है इस पूर ऐलो बेरा के जूस पूर अधरक के जूस प्यास की और कड़ी पत्ता के जूस यह ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा है, यह जड़ना भी बन हो जाएगा, मोरिंगा ओईल, चार चमच एट कर दिया है, यह प्योर मोरिंगा ओईल है, और ग्यानिक है, आर्शियम की, और इसमें प्योर अधराप के जूस, प्याच के जूस, एलोवेरा के जूस, पड़ी पत हो गई, होम टीप्स, हेर ग्रोथ, लोशन, यह रोज रात को हेर में अच्छे से लगा के मल के सोना है, और सुबा सेम्पू करना है, अच्छे से सेम्पू हो, हर्बल सेम्पू, अभी मैं इसको एक सीसी में भरके रखूंगी, आजकल हर सब को समस्या है, बोड़ों को नहीं यह बच्चों को भी समस्या है, बाल गिरता है, बाल जढ़ रहा है, गंजा हो रहा है बच्चे, छोटे-छोटे बच्चे भी, सब के लिए काम करे गई है, यह से लोशन, अदरा, प्याज, एलोबेरा, कड़ी पता की प्योर जूस, एक बुंदी पानी नहीं है, अब मैं इ अब मैं फ्रीच में रख दूंगी बन करके, जब भी बालो में लगाना हो, थोड़ी शी अपने निकाल लो, दो-तिन चम्मच और लगा लो, यह बहुत अच्छा है, और ग्यानिक है, प्योर जूस की, आप लोग भी ऐसे घर में बना सकते हो, खेर मेनर तो काफी लगता है, दो गंटा हो गए मुझे, पहले एलो बेरा को मैंने अच्छे से गमले से निकाला है, फिर अच्छे से धो के उसको छीला है, फिर उसकी अंदर का गुद्दा निकाला है, फिर अधा रख को मैंने अच्छे से धो के छिलका उतार के इसको पीसा है, इसका जूस निकाला है, और इसके भी प्योर जूस निकाला है मैंने और अलो बेरा को भी अच्छे से गुद्दा इसको मिक्सी में प्रीशा है और चारो को मैंने मिक्स कर दिया है और एंड में मैंने मोरिंगा ओईल डाली है इसमें छे चम्मज डालिए अधरा प्याज कड़ी पत्ता और एलो वेरा यह हो गई अब डेली रात को लगा के सोंगी और सुबह सेंपू से बाल वास करोगी इसे बाल जढ़ना बन हो जाएगा और बाल सिल्की नी होगा और जो बाल तूटे है उसकी जगा बहुत जल्दी बाल आ ज गई है यह हो गई मेरा घर की टीप्स करें करें करें